केंद्र सरकार ने गेहूँ के दाम को कम करने और इसकी जमाखोरी व सट्टेबाजी को रोकने के लिए गेहूँ पर नई स्टॉक लिमिट लगा दी है। यह सभी राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों के लिए 31 मार्च 2025 तक लागू रहेगी। सरकार गेहूँ की कीमतों पर कड़ी नज़र रख रही है, ताकि इसका दाम न बढ़े। दरअसल मांग से अधिक उत्पादन होने के बावजूद गेहूँ का दाम बढ़ रहा है, जिससे सरकार चिंतित है। अब उसने जमाखोरी रोकने के लिए स्टॉक लिमिट को संशोधित कर दिया है। रबी 2024 के दौरान कुल एक लाख मीट्रिक टन गेहूँ का उत्पादन दर्ज किया गया, जबकि मांग लगभग 1001 लाख टन की ही है। सभी गेहूँ भंडारण संस्थाओं को गेहूँ स्टॉक सीमा पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कराना होगा और हर शुक्रवार को स्टॉक की स्थिति को अपडेट करना होगा। कोई भी संस्था जो पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन नहीं कराती है या स्टॉक सीमा का उल्लंघन करती है, उसके खिलाफ आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 की धारा 6 और 7 के तहत दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी। यदि उपरोक्त संस्थाओं के पास उपरोक्त निर्धारित सीमा से अधिक स्टॉक है तो उन्हें अधिसूचना जारी होने के 15 दिनों के भीतर इसे निर्धारित स्टॉक सीमा तक लाना होगा। केंद्र और राज्य सरकारों के अधिकारी इन स्टॉक सीमाओं की बारीकी से निगरानी करेंगे ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि देश में गेहूँ की कोई कृत्रिम कमी न पैदा हो। उपभोक्ता मामले मंत्रालय के price मॉनिटरिंग डिवीजन के मुताबिक 13 सितंबर को देश में गेहूँ का औसत दाम इकतीस दशमलव शून्य छह रुपये, अधिकतम अट्ठावन और न्यूनतम बाईस रुपये प्रति किलो रहा, जबकि इसकी MSP बाईस दशमलव सात पाँच रुपये प्रति किलो है। इसी तरह गेहूँ के आटे का दाम भी आसमान पर पहुँच गया है। देश में आटा का औसत दाम पैंतीस दशमलव नौ सात, अधिकतम सत्तर और न्यूनतम अट्ठाईस रुपये प्रति किलो रहा। इसलिए सरकार परेशान है। सरकार कहीं न कहीं यह मानकर चल रही है कि जमाखोरी की वजह से दाम बढ़ रहा है। बहरहाल, देखना यह है कि सरकार के इस फैसले से गेहूँ और आटे का दाम घटता है या नहीं। Bureau report, Market Times TV.